नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने इसरो के वैज्ञानिकों के हवाले से कहा कि रविवार को चमोली जिले में आपदा हिमखंड टूटने के कारण नहीं, बल्कि लाखों मीट्रिक टन बर्फ के एक साथ फिसल कर नीचे आने की वजह से आई। रैनी क्षेत्र में ऋषि गंगा और धौली गंगा में अचानक आई बाढ़ के कारणों यहाँ पर सेना, भारत तिब्बत सीमा पुलिस के अधिकारियों और इसरो के वैज्ञानिकों के साथ बैठक के बाद मुख्यमंत्री रावत ने कहा, दो तीन दिन पहले वहाँ जो बर्फ गिरी थी उसमें एक ट्रिगर पॉइंट से लाखों मीट्रिक टन बर्फ एक साथ स्लाइड हुई और इसके कारण यह आपदा आई है। मौसम विभाग के अनुसार रांची के मौसम में 13 फरवरी तक कुछ खास बदलाव होने की संभावना नहीं है। वर्तमान में पश्चिमी विक्षोभ का असर ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा है। इस दौरान कोडरमा, हजारीबाग, चतरा, लातेहार, लोहरदगा, सिमडेगा, पलामू और गढ़वा में औसत न्यूनतम तापमान सात से आठ डिग्री सेल्सियस देखने को मिला। वहीं सरायकेला, खरसावां और पूर्वी सिंहभूम में औसत न्यूनतम तापमान ग्यारह से बारह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जेपीएससी का विज्ञापन जारी, दो सौ बावन पदों के लिए होगी परीक्षा। झारखंड लोक सेवा आयोग यानी जेपीएससी की संयुक्त सिविल सेवा परीक्षा के लिए कई वर्षों से इंतजार कर रहे हजारों अभ्यर्थियों के लिए इंतजार की घड़ी खत्म हुई। बता दें, झारखंड लोक सेवा आयोग ने दो सौ बावन पदों के लिए होने वाली इसकी प्रारंभिक परीक्षा के लिए सोमवार को विज्ञापन जारी कर दिया। इसके तहत इस परीक्षा में शामिल होने के लिए 15 फरवरी से 15 मार्च तक ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। बता दें, यह संयुक्त सिविल सेवा प्रतियोगिता परीक्षा एक साथ चार वर्षों वर्ष 2017 से 20 तक के लिए होगी। चमोली हादसे में झारखंड के तेरह श्रमिक भी फंसे, सरकार ने जारी किया हेल्पलाइन नंबर। उत्तराखंड के चमोली में हुए हादसे में झारखंड के भी तेरह श्रमिक फंसे हैं। अभी जो जानकारी मिल रही है उसके अनुसार लोहरदगा के आठ और रामगढ़ के पाँच लोग प्राकृतिक आपदा के बाद से लापता हैं। इधर झारखंड की हेमंत सरकार ने एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। बता दें, कंट्रोल रूम नंबर जीरो छः सौ इक्यावन चौबीस नौ सौ पचपन, दूसरा नंबर जीरो छः सौ इक्यावन चौबीस नौ सौ तिरासी, तीसरा नंबर जीरो छः सौ इक्यावन चौबीस नौ सौ सैंतीस, चौथा नंबर जीरो छः सौ इक्यावन चौबीस नौ सौ अंठावन। पारा शिक्षक को अस्थायी करने को सृजित हो सकता है नए पद। झारखंड में समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत पारा शिक्षकों को अस्थायी करने के लिए नए पद सृजित किए जा सकते हैं। इनके वेतनमान देने को लेकर प्रस्तावित सेवा शर्त नियमावली अंतिम रूप में है। वहीं अस्थायीकरण के लिए शिक्षकों के नए पद सृजित किए जाने पर मंथन चल रहा है। बता दें, पारा शिक्षक वर्तमान में समग्र शिक्षा अभियान के तहत अनुबंध पर कार्य कर रहे हैं। इन्हें वेतनमान देने के लिए पदों का सृजन जरूरी है।
झारखंड बोर्ड परीक्षा में पहले प्रयास में उत्तीर्ण हुए छात्राओं को मिलेंगे पंद्रह सौ पचास रुपये। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने सरकारी माध्यमिक स्कूलों में कक्षा नौ से बारहवीं में नामांकित छात्राओं के लिए पोशाक, किताब तथा कॉपी मद में चौवन करोड़ रुपए जारी कर दिया है। विभाग ने इस राशि के उपयोग को लेकर विस्तृत दिशा निर्देश भी जारी कर दिया है। इसका लाभ उन छात्राओं को ही मिलेगा जो बोर्ड परीक्षाओं में प्रथम प्रयास में उत्तीर्ण हुई हो। बता दें, इस योजनाओं के तहत प्रति छात्रा पोशाक मद में 600, किताब मद में 750 तथा कॉपी मद में 200 रुपये अर्थात कुल 1550 रुपये मिलेंगे। टीका नहीं लेने वालों को देना होगा घोषणा पत्र। कोरोना टीकाकरण के लिए बुलाए जाने पर टीका लगाने से इनकार करने वालों को इसका घोषणा पत्र देना होगा। बता दें, यह बताना होगा कि वह स्वेच्छा से टीका लगाना नहीं चाहते हैं। सोमवार को स्वास्थ्य कर्मियों के टीकाकरण अभियान की समीक्षा करते हुए उपायुक्त छवि रंजन ने यह दिशा निर्देश दिया। वह सोमवार को कोरोना टीकाकरण और जांच की समीक्षा कर रहे थे। झारखंड में सात लोगों को मिला बिरसा मुंडा ज्योति सम्मान। अखिल भारतीय सांस्कृतिक विकास महासंघ की रजत जयंती के अवसर पर झारखंड सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन खूंटी में सोमवार को किया गया। इसमें झारखंड के अलग अलग क्षेत्रों में काम कर रहे सात प्रतिभावान लोगों को बिरसा मुंडा ज्योति सम्मान 2021 प्रदान किया गया। इसके साथ ही झालीवुड के ग्यारह फिल्मकारों को झारखंड फिल्म आर्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया। बता दें, रांची के ईपी रफायत हंस, गीत संगीत में जमशेदपुर के सुमित्रा बनर्जी, शिक्षा में देवघर के डॉक्टर प्रदीप कुमार सिंह देव, साहित्य में पलामू के हरिवंश प्रभात को दिया गया। आरबीआई का वित्तीय साक्षरता सप्ताह आरंभ। भारतीय रिजर्व बैंक रांची क्षेत्रीय कार्यालय की ओर से सोमवार को वित्तीय साक्षरता सप्ताह का शुभारंभ किया गया। इसके तहत आरबीआई की ओर से 12 फरवरी तक राज्य के सभी जिलों में विशेष अभियान चलाया जाएगा। इसमें बैंक के ग्राहकों को लेन देन, सरकार की विभिन्न योजनाओं और इसके लाभ के संबंध में जागरूक किया जाएगा। झारखंड में अड़तीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से बारह, पूर्वी सिंहभूम से सोलह, देवघर से दो, धनबाद से दो और कोडरमा से दो संक्रमित मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमित की संख्या एक लाख उन्नीस हज़ार पचपन है, जबकि एक लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ उनचालीस लोग स्वस्थ हुए और एक हज़ार अठहत्तर की मृत्यु हो गई। भारत में आठ हज़ार छः सौ नवासी नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख पचपन हज़ार एक सौ पंचानवे है। वहीं भारत में एक्टिव केस एक लाख इकतालीस हज़ार एक सौ अठारह है। झारखंड में एक्टिव केस चार सौ अड़तीस है। झारखंड सरकार तीन मार्च को पेश करेगी बजट। झारखंड विधानसभा का बजट सत्र 26 फरवरी से 23 मार्च के दौरान आहूत होगा। हेमंत सरकार वित्तीय वर्ष 2021-22 का बजट आगामी तीन मार्च को पेश करेगी। पहले दिन राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू का बजट अभिभाषण होगा। राज्यपाल ने सोमवार को बजट सत्र आहूत की। इसके बाद मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने विधानसभा के बजट सत्र की कार्रवाई का विस्तृत ब्यौरा जारी किया।
20 एकड़ में बनेगा बोकारो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम। बोकारो में राज्य का तीसरा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाए जाने का सपना जल्द ही साकार होता दिख रहा है, क्योंकि स्टेडियम के लिए जमीन की अड़चन अब दूर हो गई है। बता दें, सेल ने जमीन की स्वीकृति दे दी है। संभावना जताई जा रही है कि साल के मध्य तक स्टेडियम निर्माण का कार्य भी शुरू हो जाएगा। बोकारो में कृषि ऋण माफी योजना शुरू, पाँच किसान लाभान्वित। सोमवार को जिला कृषि कार्यालय के सभागार में जिला कृषि पदाधिकारी राजीव कुमार मिश्रा की अध्यक्षता में झारखंड कृषि ऋण माफी योजना को लेकर जिला स्तरीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। बता दें, कार्यशाला में जिला कृषि पदाधिकारी राजीव कुमार मिश्रा ने बताया कि झारखंड सरकार की कृषि ऋण माफी योजना किसानों के लिए एक बेहतर अवसर है। इस योजना का लाभ दिलाने के लिए सभी को साथ मिलकर काम करना होगा। उन्होंने जिले के सभी बीटीएम एवं एटीएम सहित बैंक के प्रतिनिधि को उक्त कार्य की प्राथमिकता देते हुए कार्य करने का निर्देश दिया। साथ ही उन्होंने बताया कि चंद्रपुरा प्रखंड अंतर्गत पाँच किसानों का कृषि ऋण बैंक ऑफ इंडिया चंद्रपुरा द्वारा माफ किया गया। बजट की राशि खर्च करने में हेमंत सरकार पिछड़ी, पचास प्रतिशत भी नहीं खर्च कर पाई। झारखंड सरकार इन दिनों नए वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए बजट की तैयारी में जुटी है। बता दें, तीन मार्च को विधानसभा में नया बजट पेश किया जाएगा। इससे पहले चालू वित्तीय वर्ष में हुए खर्चों का लेखा जोखा भी विभाग के अंदर चल रहा है। अधिकांश विभाग बजट में आवंटित विकास योजनाओं के प्रावधान के अनुरूप खर्च करने में फेल रहा है। शिक्षा मंत्री 9 फरवरी को होंगे डिस्चार्ज, अभी चेन्नई में ही रहेंगे। चेन्नई के एमजीएम हेल्थ केयर हॉस्पिटल में इलाजरत झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो का स्वास्थ्य पहले से काफ़ी बेहतर हो गया है। बता दें, मंगलवार को हॉस्पिटल से छुट्टी मिलेगी। हालाँकि इस दौरान शिक्षा मंत्री अभी कुछ दिन चेन्नई में ही रहेंगे। कयास लगाया जा रहा है कि शिक्षा मंत्री श्री महतो बसंत पंचमी या उसके बाद झारखंड लौटेंगे। बता दें कि 8 फरवरी को ही हॉस्पिटल से छुट्टी मिलने की संभावना थी। जैक की गलती पर विद्यार्थियों को भरना होगा जुर्माना। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक अगले सत्र से किसी भी प्रमाण पत्र में सुधार के लिए शुल्क लेने की तैयारी में है। बता दें, इस दफा अंक पत्र में मौजूद त्रुटि के सुधार के लिए विद्यार्थियों को किसी भी तरह का शुल्क नहीं देना पड़ा है। परेशानी अब यह है कि जैक द्वारा की गई गलती के सुधार के लिए विद्यार्थी को ही शुल्क भरना होगा। वहीं विद्यार्थियों का कहना है कि प्रमाण पत्र में अधिकतर गलतियां जैक द्वारा की जाती है। इसमें नाम, जन्मतिथि से लेकर माता-पिता के नाम तक गलत अंकित कर दिया जाता है। लोहरदगा के नौ लोगों का नहीं चल रहा पता। उत्तराखंड में ग्लेशियर टूटने के बाद हुई तबाही से एनटीपीसी पावर प्रोजेक्ट में काम कर रहे लोहरदगा जिला अंतर्गत किस्को प्रखंड के बेटहट पंचायत स्थित महुरंग टोली, डांडी टोली एवं चोरटांगी के नौ लोगों के लापता होने के बाद परिवार वाले को रो रो कर बुरा हाल है। बता दें, ग्लेशियर टूटने के बाद प्रोजेक्ट में काम कर रहे लोगों का फोन स्विच ऑफ आने के बाद से उनके परिजन काफ़ी परेशान हैं। परिजनों ने हेमंत सरकार से इन लोगों को खोजने की अपील की है।
गूगल मैप पर प्रदर्शित होंगे सिमडेगा के आठ पर्यटन स्थल। सिमडेगा के डीसी सुशांत गौरव ने अधिसूचित किए गए सभी आठ पर्यटक स्थलों को गूगल मैप में प्रदर्शित करने की बात कही है ताकि पर्यटकों को आने जाने में कोई परेशानी न हो। उन्होंने संबंधित अभियंता को कहा है कि यदि किसी भी पर्यटन स्थल के विकास में वन भूमि आड़े आते हैं तो अपर समाहर्ता एवं वन पदाधिकारी से समन्वय स्थापित करते हुए ससमय फॉरेस्टर क्लियरेंस कराते हुए निर्माणाधीन कार्य कराए। नियोजन नीति पर रघुवर दास ने उठाया सवाल। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने राज्य सरकार स्तर से रद्द की गई नियोजन नीति पर सवाल उठाए हैं। सोमवार को रांची स्थित भाजपा प्रदेश मुख्यालय में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में उन्होंने कहा कि नियोजन नीति में क्या खामी थी और अगर खामी थी तो राज्य सरकार हाई कोर्ट के निर्णय के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट क्यों गई। रघुवर ने कहा कि यदि राज्य सरकार को नियोजन नीति में कुछ कमियाँ दिखती थी तो उन्होंने संशोधित किया जा सकता था, रद्द करने की क्या जरूरत थी। पारा शिक्षकों का एक गुट झारखंड प्रशिक्षित पारा शिक्षक संघ के बैनर तले अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों के मानदेय के भुगतान की मांग को लेकर झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद कार्यालय के समक्ष धरने पर हैं। बता दें, पारा शिक्षकों की मांग है कि राज्य भर के लगभग तीन हजार अप्रशिक्षित पारा शिक्षकों को उनके 22 माह से लंबित मानदेय का भुगतान किया जाए। इनमें पलामू के छतरपुर एवं नौडीहा के भी पारा शिक्षक शामिल हैं। गौरतलब है कि रविवार को एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने रविवार को मंत्री जगरनाथ महतो की अपील के बाद अपना आंदोलन स्थगित करने का निर्णय लिया। जेल में अब लगेगा फोर जी जाइमर। जेल के अंदर अब मोबाइल के इस्तेमाल पर रोक लगाने के लिए जेल प्रशासन ने फोर जी जाइमर लगाने की तैयारी कर ली है। बता दें, जल्द ही इसकी कवायद शुरू कर दी जाएगी। पूर्व में जेलों में टू जी जाइमर होने की वजह से मोबाइल इस्तेमाल के मामले सामने आते रहे हैं। इसे देखते हुए जेल अधीक्षक व जेलर पर भी जेल के भीतर मोबाइल ले जाने पर पाबंदी लगा दी गई है। जेल कर्मियों व अधिकारियों को अंदर जाने से पहले अपना मोबाइल सुरक्षा कर्मियों के पास जमा करना होगा। इसके बाद ही उन्हें जेल के भीतर जाने की अनुमति दी जाएगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ आप वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.